Hello friends, welcome back to this YouTube channel जिसका नाम है SILENT CIVIL और मेरा नाम है विकास। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए स्टेट बैंक ऑफ इंडिया यानी कि एसबीआई बैंक की तरफ से रिक्रूटमेंट निकल के आ रहा है प्रोबेशनरी ऑफिसर्स के लिए। तो यहाँ पे SBI PO के लिए यहाँ पे वैकेंसी निकल के आ रहा है, जिसके लिए ऑल ओवर इंडिया से हर कोई अप्लाई कर सकता है। अगर आपके पास बी बीटेक या फिर किसी भी फील्ड में किसी भी डिसिप्लिन में अगर आप ग्रेजुएशन किए हो देन आप इसके लिए एलिजिबल हो। लेकिन अगर आप यहाँ पे फाइनल ईयर में हो देन आप यहाँ पे एलिजिबल हो या नहीं, तो यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा कि फाइनल ईयर भी यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन आपका जो सर्टिफिकेट है, जो फाइनल सर्टिफिकेट है, वो आपका थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2021 के अंदर ही आ जाना चाहिए, समझ गए। तो अभी चलिए डिटेल्स में इस notification के ऊपर बात करते हैं, कैसा आपका एग्जामिनेशन का पैटर्न है, क्या यहाँ पे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रखा गया है, सब कुछ यहाँ पे मैं डिटेल्स में आप सब लोगों के साथ डिस्कशन करूंगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे जो आपका ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन का जो प्रक्रिया है वो आपका पाँच दस दो हज़ार इक्कीस से लेकर पच्चीस दस दो हज़ार इक्कीस तक चलने वाला है, यानी कि यहाँ पे आपको सिर्फ बीस दिन का टाइम मिल रहा है, उसके अंदर आपको यहाँ पे फॉर्म फिलअप कर देना है। तो यहाँ पे और कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स दिया गया है, उसके ऊपर बात करते हैं। देखिए जैसे कि मैं बोला आपका जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन का करने का जो प्रक्रिया है वो आपका पाँच दस दो हज़ार इक्कीस से लेकर पच्चीस दस दो हज़ार इक्कीस तक चलने वाला है। और यहाँ पे आपका जो फी पेमेंट है वो भी वही सेम डेट रखा गया है। और यहाँ पे आपका जो प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन है उसका जो कॉल लेटर है यानी कि एडमिट कार्ड का जो आएगा वो कब आ जाएगा, वो आपका फर्स्ट या फिर सेकेंड वीक ऑफ नवंबर में आ जाएगा। और जो आपका जो प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन है वो आपका नवंबर या फिर दिसंबर में होने को है, उसी हिसाब से आपको तैयारी करना है। और यहाँ पे जो प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन आप देंगे उसका रिजल्ट आपका दिसंबर में निकल जाएगा। और जो download of main examination call letter यानी कि आपका जो मेन एग्जाम होगा उसका कॉल लेटर यानी कि उसका जो एडमिट कार्ड है वो कब तक आप डाउनलोड कर पाएंगे, वो आप सेकेंड या फिर थर्ड वीक ऑफ दिसंबर में डाउनलोड कर पाएंगे, जो एडमिट कार्ड आ जाएगा मेन एग्जाम का। और मेन एग्जाम आपका कब कंडक्ट होने वाला है, दिसंबर महीने में ही आपका मेन एग्जाम कंडक्ट किया जाने वाला है। और यहाँ पे जो मेन एग्जाम का रिजल्ट है वो आपका जनवरी 2022 में निकलने वाला है। और यहाँ पे जो फेज थ्री का आपका एग्जाम होने वाला है वो आपका फर्स्ट या फिर सेकेंड वीक ऑफ फरवरी में आ, उसका कॉल लेटर जारी होने वाला है। और ये और यहाँ पे सेकेंड या फिर थर्ड वीक में, थर्ड वीक ऑफ फरवरी में यहाँ पे यानी कि आप जो इंटरव्यू देंगे या फिर ग्रुप एक्सरसाइज या फिर आपका जो फेज थ्री में जो भी कुछ होने का है वो आपका फरवरी सेकेंड या फिर थर्ड वीक में होने को है। ओके, तो यहाँ पे देखिए डिक्लेरेशन ऑफ फाइनल रिजल्ट, यहाँ पे सबका जो फाइनल रिजल्ट है वो आपका फरवरी या फिर मार्च महीने में निकलने वाला है, फरवरी या फिर मार्च 2022 में निकलने वाला है। तो आपको समझ में आ गया। अभी और कुछ यहाँ पे डिटेल्स में दिया गया है, देखिए। और यहाँ पे दिया गया है प्री एग्जामिनेशन ट्रेनिंग जो प्रोग्राम होता है, जो आपका एस सी एस टी या फिर माइनॉरिटी रिलीजियस के लिए जो प्री एग्जामिनेशन ट्रेनिंग होता है, ओके, वो आपका फर्स्ट वीक ऑफ नवंबर में होने वाला है। और यहाँ पे सेकेंड वीक ऑफ नवंबर तक यहाँ पे प्री एग्जामिनेशन ट्रेनिंग कंडक्ट किया जाने वाला है। ओके, तो I hope कि आपको फ्रेंड्स यहाँ पे सब कुछ समझ में आ चुका होगा। डेट से रिलेटेड जो भी कुछ आपका डाउट है मैं सोचता हूँ कि वो सब आपका यहाँ पे क्लियर हो चुका होगा। तो चलिए यहाँ पे हम बात करते हैं वैकेंसी, यहाँ पे आपका कितना टोटल वैकेंसी निकल के आया है उसके ऊपर हम अभी बात करते हैं। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स आपका जो रेगुलर वैकेंसी है वो आपका टोटल कितना है, दो वैकेंसी निकल के आया है। और यहाँ पे जो बैकलॉग वैकेंसी यानी कि जो पहले से जो रिक्रूटमेंट चल रहा था उसमें अगर कुछ वैकेंसी यहाँ पे बच गया है वो कितना है 56। ओके, तो यहाँ पे टोटल 2056 वैकेंसी निकल के आया है। और यहाँ पे देखिए कैटेगरी वाइज यहाँ पे वैकेंसी को भी डिवाइड किया गया है। एससी के लिए 300 वैकेंसी, एसटी के लिए थ्री वन फिफ्टी, तो टोटल यहाँ पे एससी के लिए 324 वैकेंसी निकल के आया है, एसटी के लिए 162, ओबीसी के लिए 560, ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए 200, जनरल कैटेगरी के लिए यहाँ पे 810 और टोटल यहाँ पे 2056 वैकेंसी निकल के आया है। तो बहुत ही अच्छा वैकेंसी है। तो चलिए यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करते हैं और क्या इंपॉर्टेंट चीज दिया गया है उसके ऊपर बात करते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, तो यहाँ पे इसेंशियल एकेडमिक क्वालिफिकेशन आज ऑन थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2021। तो यहाँ पे बोला गया है कि थर्टी फर्स्ट दो हज़ार, अम, दिसंबर 2021 के अंदर आपका, आपके पास ग्रेजुएशन, अ, होना चाहिए, ग्रेजुएशन का सर्टिफिकेट होना चाहिए। अगर फाइनल ईयर हो देन अप्लाई कर सकते हो, लेकिन आपका जो पास आउट डेट होना चाहिए वो आपका थर्टी फर्स्ट दिसंबर से पहले होना चाहिए। ओके, और यहाँ पे अगर आप ग्रेजुएशन किए हो किसी भी डिसिप्लिन में, यानी कि बी बी टेक, अम, या पे, अ, B S C, अ, कॉमर्स लाइन में, हर कोई यहाँ पे अप्लाई कर सकता है। और यहाँ पे भी दिया गया candidates possessing qualification of chartered accountant और cost accountant, then, uh, you can also apply here. Okay, तो चलिए और कुछ डिटेल्स में दिया गया उसके ऊपर बात करते हैं। तो यहाँ पे फ्रेंड्स एज लिमिट रखा गया है 1/4/2021 के अंदर आपका जो एज है वो आपका 21 साल से लेकर 30 साल के अंदर होना चाहिए। अ, और यहाँ पे schedule caste, other backward caste, इन सब के लिए कुछ एज रिलैक्सेशन यहाँ पे दे दिया गया है, इसको डाउनलोड करके अच्छे से पढ़ लेना। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे कैटेगरी के रिगार्डिंग कुछ यहाँ पे दिया गया है, मतलब जब आप ऑनलाइन अप्लाई करेंगे उस समय आपको यहाँ पे आपका जो, जो भी कैटेगरी से आप बिलोंग्स करते हो उसका कोड यहाँ पे दिया गया है, इस टेबल में दिया गया है, इसको आपको पुट करना है। देखिए सिलेक्शन प्रोसेस, तो यहाँ पे आपका सिलेक्शन जो प्रोसीजर क्या रहने वाला है यहाँ पे दे दिया गया है। तो यहाँ पे फ्रेंड्स मैं आपको बोलना चाहूंगा कि यहाँ पे 3 टायर एग्जाम आपका होने वाला है, मतलब 3 फेज में एग्जाम होने वाला है। तो फर्स्ट आपका प्रिलिमिनरी एग्जाम होने वाला है, उसके बाद आपका मेन एग्जाम होने वाला है और लास्ट में आपका जो मतलब कुछ टेस्ट होने वाला है उसके बारे में हम अभी यहाँ पे देखेंगे। ओके, तो देखिए प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन जो होगा उसमें आपको टोटल 100 मार्क्स देखने को मिलेगा और हर एक क्वेश्चन आपका ऑब्जेक्टिव टाइप का होगा और यहाँ पे 3 सेक्शन आपको दिखाई देगा, अ, जो कि जिनका टाइम भी सेपरेट होगा। ओके, अलग अलग उनका टाइम भी है। तो यहाँ पे 3 सेक्शन क्या क्या है देख लेते हैं। यहाँ पे देखिए यहाँ पे जो 3 सेक्शन है वो आपका फर्स्ट जो सेक्शन में आपको इंग्लिश लैंग्वेज देखने को मिलेगा। देखिए फर्स्ट सेक्शन जो इंग्लिश लैंग्वेज है उसके लिए आपको यहाँ पे 30 क्वेश्चन देखने को मिलेगा और जिसके लिए यहाँ पे टाइम ड्यूरेशन 20 मिनट्स रखा गया है। और यहाँ पे क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के लिए यहाँ पे आपको थर्टी, अ, को-, 35 क्वेश्चन देखने को मिलेगा और यहाँ पे आपका जो ड्यूरेशन है टाइम ड्यूरेशन वो आपका 20 मिनट्स रहने वाला है। और रीजनिंग एबिलिटी के लिए यहाँ पे आपको 35 क्वेश्चन देखने को मिलेगा और यहाँ पे भी आपका टाइम ड्यूरेशन 20 मिनट्स रखा गया है। तो यहाँ पे टोटल आपका टाइम ड्यूरेशन, टाइम ड्यूरेशन कितना हो गया 1 आवर और यहाँ पे टोटल मार्क्स आपका कितना हो गया 100 मार्क्स। ओके, और यहाँ पे selection criteria for main examination, तो यहाँ पे मेन एग्जामिनेशन आपका जो होगा वो, वो किस टाइप का होगा देख लीजिए। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मेन एग्जामिनेशन में वही लोग बैठेंगे जो प्रिलिमिनरी एग्जाम में शॉर्टलिस्ट होंगे। प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन में कितने लोग शॉर्टलिस्ट होंगे आपका जो वैकेंसी जितना है उसका 10 टाइम यहाँ पे मेन एग्जामिनेशन के लिए शॉर्टलिस्ट होंगे। तो यहाँ पे जो देख लीजिए मेन एग्जामिनेशन का जो पैटर्न क्या रहने वाला है, यहाँ पे देखिए इसमें आपको 200 ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन देखने को मिलेगा, 50 आपको डिस्क्रिप्टिव टाइप क्वेश्चन देखने को मिलेगा, यानी कि आपका जो यहाँ पे जो एग्जाम हुए वो आपका कंप्यूटर में ही होने वाला है। यहाँ पे कंप्यूटर में आपको 200 ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन देखने को मिलेगा और उसके साथ आपको डिस्क्रिप्टिव टाइप जो क्वेश्चन देखने को मिलेगा उसको, उसका जो आंसर है उसको आपको कंप्यूटर में ही टाइप करना पड़ेगा। तो यहाँ पे देखिए ये जो, ये तीन घंटे के लिए होने वाला है और यहाँ पे चार सेक्शन होने वाला है और जिसके लिए टोटल 200 मार्क्स रखा गया है। जो फर्स्ट सेक्शन है रीजनिंग एंड कंप्यूटर एप्टीट्यूड, इसमें आपको 45 क्वेश्चन देखने को मिलेगा, जिसमें आपको टोटल 60 मार्क्स, मैक्सिमम मार्क्स यहाँ पे कितना रखा गया है 60 मार्क, और यहाँ पे टोटल 60 मिनट आपको टाइम ड्यूरेशन आपका रहेगा। और यहाँ पे सेकंड सेक्शन पर आपका डाटा एनालिसिस एंड इंटरप्रिटेशन, इसके लिए आपको टोटल 35 क्वेश्चन देखने को मिलेगा और यहाँ पे आपका टोटल 60 मार्क्स रहेगा और यहाँ पे आपको टोटल 45 मिनट्स दिया जाएगा। और यहाँ पे थर्ड सेक्शन में आपको जनरल इकोनॉमी बैंकिंग अवेयरनेस के ऊपर क्वेश्चन रहेगा जो कि 40 क्वेश्चन होगा और यहाँ पे टोटल मार्क्स कितना रहेगा 40 मार्क्स रहेगा और यहाँ पे टोटल 35 मिनट्स आपको दिया जाएगा। और लास्ट में फोर्थ सेक्शन में आपको इंग्लिश लैंग्वेज से क्वेश्चन देखने को मिलेगा जो कि 35 क्वेश्चन होगा, यहाँ पे आपको टोटल 40 मार्क्स दिया जाएगा और यहाँ पे जो टाइम ड्यूरेशन है वो आपका 40 मिनट्स रखा गया है। तो टोटल यहाँ पे आपका तीन घंटा और 200 मार्क्स और यहाँ पे 155 क्वेश्चन आपके लिए रहेगा। ओके, तो यहाँ पे देखिए जो डिस्ट्रिक्ट टाइप क्वेश्चन होगा उसमें आपको किस टाइप का क्वेश्चन देखने को मिलेगा, यहाँ पे देखिए। और इसका जो एग्जाम पैटर्न कैसा रहने वाला है, यहाँ पे आपको आइदर लेटर राइटिंग दिया जाएगा या फिर ऐसे लिखना पड़ेगा, जो कि दो क्वेश्चन आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। टोटल आपको यहाँ पे फिफ्टी मार्क्स दिया जाएगा डिस्क्रिप्टिव टाइप टेस्ट के लिए। Okay, selection criteria for phase three, तो फेज थ्री में आपका यहाँ पे क्या रहने वाला है चलिए देख लेते हैं। थ्री का एग्जाम होगा उसमें कौन कौन बैठेंगे, जो फेज टू यानी कि मेन एग्जामिनेशन जो क्लियर करेंगे वो इसमें बैठेंगे। तो इसमें कितना आ, लोग बैठेंगे, यहाँ पे जितना आपका वैकेंसी है उसका तीन टाइम लोग यहाँ पे फेज थ्री एग्जाम देंगे। ओके, तो फेज थ्री का जो एग्जाम होगा यहाँ फेज थ्री में यहाँ पे सिर्फ आपका इंटरव्यू लिया जा सकता है फिफ्टी मार्क्स का, या फिर आपको यहाँ पे इंटरव्यू देना पड़ेगा थर्टी मार्क्स का, या फिर उसके साथ ग्रुप एक्सरसाइज ट्वेंटी मार्क्स का यहाँ पे रह सकता है। ओके, तो फेज थ्री का पैटर्न कुछ ऐसा रहेगा। उसके साथ आपका इस फेज थ्री एग्जाम के बाद आपका यहाँ पे फाइनल डिसाइड कर दिया जाएगा कि कौन कौन यहाँ पे आ, किसको ज्वाइनिंग लेटर मिलने वाला है, कौन यहाँ पे आगे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जाएगा। ओके, तो चलिए इतना था आपका एग्जामिनेशन जो आपका पैटर्न है, जो आई होप कि आपको अच्छे से समझ में आ चुका होगा। और यहाँ पे और एक इंपॉर्टेंट बात कि यहाँ पे one by fourth negative marking रखा गया है, यानी कि अगर आप चार गलती करते हो तो यहाँ पे आपका एक मार्क कट जाएगा। ओके, तो उसी हिसाब से आपको एग्जाम अटेंड करना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपका सैलरी डिटेल्स दिया गया है और उसके साथ आपका सैलरी मतलब आपका जो बेसिक पे होगा उसके साथ आपका डीए, एचआरए सब कुछ मिलकर जो भी बैंक की तरफ से फैसिलिटी मिलता है वो आपको सब मिल जाएगा। ओके, तो फ्रेंड्स यहाँ पे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात यह है कि एप्लीकेशन फ़ी आपका कितना रहने वाला है। यहाँ पे देखिए एप्लीकेशन फ़ी आपका general EWS and OBC category के लिए सात सौ पचास रुपया यानी कि सेवन हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ रखा गया है, जबकि S C S T PWD candidates के लिए यहाँ पे कुछ भी पैसा नहीं लगने वाला है। ये जो फी पेमेंट आप करेंगे ये एक नॉन रिफंडेबल फी पेमेंट है, यानी कि आपका फी पेमेंट करने के बाद और आपको फी नहीं मिलेगा। ओके, तो देखकर करना है आपको फी पेमेंट। फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए प्री एग्जामिनेशन ट्रेनिंग आपका जो होगा एस सी एस टी या फिर रिलीजियस माइनॉरिटी कैटेगरी के लिए आ, उसके ऊपर कुछ डिटेल्स दिया गया है, इसको आपको अगर पढ़ना है तो पढ़ लीजिए। तो और एक चीज़ यहाँ पे दिया गया है नंबर ऑफ चांसेस। ओके, तो यहाँ पे कितना नंबर ऑफ चांसेस आपको मिल रहा है आ, इस एग्जाम को देने के लिए। देखिए यहाँ पे जनरल एंड ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए यहाँ पे टोटल चार टाइम आपको यहाँ पे चांस मिलने वाला है, जबकि जनरल पीडब्ल्यूडी या फिर ईडब्ल्यूएस पीडब्ल्यूडी कैटेगरी के लिए यहाँ पे सात बार आपको यहाँ पे चांस मिलने वाला है, जबकि ओबीसी कैटेगरी के लिए यहाँ पे सात बार, ओबीसी पीडब्ल्यूडी कैटेगरी के लिए यहाँ पे सात बार और SC S C S C PWD S T S T PWD के लिए यहाँ पे नो रिस्ट्रिक्शन, यानी कि जो S C S T category से है उनके लिए कुछ भी रिस्ट्रिक्शन यहाँ पे रखा नहीं गया है, वो जितना बार चाहेंगे उतने बार यहाँ पे एग्जाम दे सकते हैं। ओके, यहाँ पे दिया गया है how to apply, यहाँ पे आपको स्टेप बाय स्टेप कैसे अप्लाई करना है आ, इनके नोटिफिकेशन में दिया गया है, लेकिन आपको बिल्कुल भी चिंता करने का जरूरत नहीं है। अगर आप मुझे सब्सक्राइब किए हो देन मैं इसका जो फॉर्म फिलअप है स्टेप बाय स्टेप आपको कैसे फॉर्म फिलअप करना है उसके रिगार्डिंग एक वीडियो अपलोड करूंगा, उसको वॉच कर लेना और उसके बाद अप्लाई कर देना। ओके, तो चलिए और क्या क्या इंपॉर्टेंट चीज़ है उसको देख लेते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे जो आपका एग्जामिनेशन सेंटर है वो कहाँ कहाँ पे रहने वाला है वो आपको यहाँ पे डिटेल्स में दिया गया है। आप देख सकते हो कि आप कौन सा स्टेट से हो और वहाँ पे आ, किस किस जगह पे आपका सेंटर पड़ा है। ओके, तो उसी हिसाब से आपको यहाँ पे फॉर्म फिलअप करते समय देखना है आपको कौन सा सेंटर आपका, मतलब जो भी सेंटर आपके घर के आसपास होगा उसी सेंटर को आपको फॉर्म फिलअप करते समय देना है। ओके, तो फ्रेंड्स यहाँ पे और एक इंपॉर्टेंट चीज़ दिया गया है जो आपको यहाँ पे क्या क्या अपलोड करना पड़ेगा। यहाँ पे आपको photograph, signature, left hand thumb impression and hand written declaration, इन तीन चार चीज़ों को आपको यहाँ पे अपलोड करना पड़ेगा। और जो यहाँ पे लिखा गया है हैंड रिटन डिक्लेरेशन, उसमें आपको क्या लिखना है, यहाँ पे जो दिया गया है देखिए I dash, यहाँ पे आई आपका नाम लिख, लिखना है और उसके बाद आपका यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ डालना है और यहाँ पे टोटल यहाँ से लेकर आई से लेकर यहाँ पे इच ऑफ माइन यहाँ तक आपको लिखना है, आपका खुद का हैंडराइटिंग में लिखना है। और यहाँ पे बिल्कुल भी आ, मतलब कैपिटल लेटर्स में सबको लिखना नहीं है। ओके, न, मतलब जैसे जो रनिंग हैंडराइटिंग जैसे लिखते हैं ना उसी तरह आपको इसको लिखना है, एक व्हाइट पेपर में लिखना है और उसको स्कैन करके अपलोड कर देना है। और यहाँ पे देखिए आपका जो फोटोग्राफ का साइज क्या रहना चाहिए और भी यहाँ पे फोटोग्राफ के रिलेटेड और भी डिटेल्स यहाँ पे नीचे नीचे दिया गया है, वो आप देख लीजिए। और हाँ फ्रेंड्स, जो लेफ्ट हैंड थंब इंप्रेशन है, ओके, वो अगर आपका लेफ्ट हैंड थंब नहीं है देन आप क्या करेंगे, आपका राइट हैंड थंब इंप्रेशन यहाँ पे दे सकते हो, यहाँ पे क्लियरली लिखा गया है। ओके, और यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे आपका सिग्नेचर का जो साइज क्या रहना चाहिए, लेफ्ट थंब जो इंप्रेशन देंगे लेफ्ट थंब का, ओके, उसका क्या साइज रहना चाहिए, ये सब कुछ आपको यहाँ पे पढ़ लेना है notification डाउनलोड करके। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं इस notification का लिंक दे रहा हूँ, वहां पे क्लिक करके आप इसको डाउनलोड कर सकते हो। और उसके बाद आपको डिटेल्स में इसको पढ़ना है और उसके बाद आपको चिंता करना है यहाँ पे आपको अप्लाई करना है या फिर नहीं। और अगर आप अप्लाई करना चाहते हो तो कैसे step by step online form fill up कर सकते हो आप घर बैठ के, उसके ऊपर मैं एक वीडियो बना दूंगा, उसको भी देख लेना। तो अभी आपका काम बस इतना है कि इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching.